8 नवंबर को Chandra Grahan, छह राशियाँ होंगी करोड़पति। दोस्तों, साल का दूसरा Chandra Grahan लगने जा रहा है, जो कि कार्तिक मास की पूर्णिमा को रहेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएँ होंगी, तो वहीं दो ग्रह वक्री अवस्था में भी रहेंगे। ये काफ़ी भयंकर और प्रभावशाली Chandra Grahan रहने वाला है और काफ़ी लंबा Chandra Grahan रहने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि 8 नवंबर को पड़ने वाला Chandra Grahan सभी राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में से छह राशियां ऐसी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली हैं। इनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, ये मालामाल होने वाली हैं। दोस्तों, इस ग्रहण के प्रभाव से देश में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, जैसे तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं हो सकती हैं। दोस्तों, 8 नवंबर को पड़ने वाला Chandra Grahan, इसका सही समय और सूतक काल, इसके अलावा कौन-कौन सी भाग्यशाली राशियां रहेंगी, किस प्रकार का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ ये भारत के किस हिस्से में दिखाई देगा और किस-किस देशों में दिखाई देगा, ग्रहण काल का सूतक काल का समय और ग्रहण काल में बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में भी बताएंगे। इसके साथ ही उन सभी शुभ कार्यों के बारे में भी बताएंगे जो ग्रहण काल के दौरान आपको करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको इसका शुभ परिणाम मिलेगा। आप अपने जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की कोई भी समस्याएं हैं उनसे छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, 8 नवंबर 2022 को लगने वाला साल का दूसरा Chandra Grahan, जो कि ये कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को लगने जा रहा है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखेगा, आपसे विनम्र निवेदन है, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर हो सके तो वीडियो को शेयर भी अवश्य कर दें। दोस्तों, यह Chandra Grahan भारत में भी दिखाई देगा, इसका बुरा प्रभाव भी देखने को मिलेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस Chandra Grahan का सूतक काल मान्य होगा, तो वहीं इस Chandra Grahan का प्रभाव कुछ राशियों पर अशुभ तो कुछ राशियों पर शुभ देखा जा सकता है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि 8 नवंबर को पड़ने वाला Chandra Grahan साल 2022 का दूसरा Chandra Grahan है। ये भारत समेत अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, चीन, रूस, ब्राजील, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में भी ये Chandra Grahan दिखाई देगा। थाईलैंड, म्यांमार में भी दिखाई देगा। यूरोप के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा, तो वहीं अफ्रीका के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। साथ ही साथ एशिया के विशेषकर पश्चिमी और पूर्वी इलाकों में देखा जा सकेगा। दोस्तों, भारत में भी ये कई राज्यों पर जैसे कि बिहार, बंगाल, उड़ीसा, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड और सिक्किम में दिखाई देगा। लगभग सभी राज्यों में भारत में यह दिखाई देगा।
बात करें अगर ग्रहण के समय और सूतक काल की तो दोस्तों 8 नवंबर को दिन मंगलवार को ये जो Chandra Grahan लगेगा, ये दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट पर यह Chandra Grahan समाप्त हो जाएगा। यानी इस Chandra Grahan की कुल अवधि लगभग छह घंटे की होगी। सूतक काल Chandra Grahan लगने के नौ घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा। यानी कि जब Chandra Grahan शुरू होगा 8 नवंबर को दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से, तो ठीक इसके नौ घंटे पहले ही Chandra Grahan प्रारंभ हो जाएगा। यानी कि सूतक काल सुबह भोर में साढ़े चार बजे से ही प्रारंभ हो जाएगा। दोस्तों, सूतक काल के बाद कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जा सकते और ग्रहण काल के समय खासकर विशेष सावधानी बरतनी चाहिए, खासकर गर्भवती महिलाओं को। बड़े बूढ़े बच्चे रोगी को छोड़कर अन्य किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इस दौरान खान पीन के पदार्थों पर तुलसी दल जरूर रख देनी चाहिए। सूतक काल के दौरान आप किसी भी प्रकार के चाकू, सुई, सब्जी, फल आदि नहीं काटना वर्जित माने गए, खासकर गर्भवती महिलाओं को। और इसमें सोना वर्जित है, भोजन करना वर्जित है। अगर गर्भवती महिलाएँ लिक्विड का इस्तेमाल करती हैं तो निश्चित तौर पे आपको इसमें तुलसी दल जरूर उसमें डाल लेनी चाहिए पहले से ही। दोस्तों, ये साल का दूसरा यानी कि Chandra Grahan लगने जा रहा है और काफी प्रभावशाली रहेगा। इसका असर सभी राशियों पर देखा जा सकता है। दोस्तों, ग्रहण काल के समय जरूरतमंद लोगों को दान करना शुभ माना जाता है। सूतक काल में भी कोई शुभ कार्य नहीं करने चाहिए। ग्रंथों के अनुसार सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं की मूर्ति को भी नहीं छूना चाहिए। इस दौरान कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य नहीं किए जा सकते, अशुभ माना जाता है। Chandra Grahan के दौरान आपको यानी कि Chandra Grahan के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। कोशिश करके इस यानी कि इस समय जय श्री कृष्ण ओम नमो भगवते वासुदेवाय गायत्री मंत्र का जाप अधिक से अधिक करें और तुलसी के पत्ते का सेवन करें। खासकर गर्भवती महिलाएँ बाहर न निकलें, चाकू सुई धारदार वाली वस्तुएँ ना छुएं, वरना बच्चे पर इफेक्ट पड़ता है। गर्भवती महिलाएँ यानी कि इसमें एक कमरे में ही रहें और दरवाजा बंद कर लें, खिड़की बंद कर लें, ताकि उन ये जो यानी कि बाहर की जो किरणें हैं उन तक ना पहुंच पाए। दोस्तों, ये साल 2022 का यानी कि दूसरा Chandra Grahan जो लगने जा रहा है, ये आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट डालने वाला है और आपके जीवन में पैसे से जुड़े, धन से जुड़े कोई भी समस्याएँ हैं तो उसके उससे छुटकारा दिलाने वाला है। परंतु ये Chandra Grahan हमारे देश के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं है। इसका अशुभ प्रभाव पड़ेगा। कई तरह के अशुभ प्रभाव और नकारात्मक प्रभाव इकट्ठा कर रहा है, कई मुसीबतों को भी लाने वाला है। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं, अब जान लेते हैं उन सभी राशियों का हाल जो कि इस Chandra Grahan में भाग्यशाली राशियां रहने वाली हैं, जिनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, जिनके लिए यह Chandra Grahan बहुत ही शुभ रहने वाला है। और वह कौन सी ऐसी राशियां हैं जिनको सावधानी बरतने की जरूरत है।
दोस्तों, बात करें यहाँ पर सबसे यानी कि जो शुभ राशि, भाग्यशाली राशि है, वो है यहाँ पर दोस्तों मिथुन राशि। मिथुन राशि का आपको बता दें कि यह Chandra Grahan आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। बता दें कि इस बार का ये जो Chandra Grahan लगेगा ये मेष राशि में लगेगा, इसलिए मेष राशि के जातकों आपको सावधानी बरतनी है। लेकिन मिथुन राशि के जातकों आपको बहुत ही शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे, नए अवसर मिलेंगे। मिथुन राशि के जातकों आपको सफलता मिलेगी, साथ ही साथ सामाजिक स्थिति मजबूत रहेगी, लोगों में लोकप्रियता हासिल करेंगे और आपके प्रति उल्लास खुशियां भी लोगों के प्रति बढ़ेगी। बता दें कि इसमें नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं, धन निवेश करने की सोच रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। इसमें आपको सफलता मिल सकती है, धन दौलत में वृद्धि होगी, कई प्रकार के शुभ कार्य भी करने की कोशिश कर सकते हैं तो कोशिशें रंग ला सकेगी। अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि के आपको बता दें कि सफलता कदम चूमेगी, शुभ कार्य कर सकते हैं, इसमें जिम्मेदारियां बढ़ सकती है, कार्यस्थल पर कार्य क्षेत्र में जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। आपकी प्रशंसा आपके मित्र करेंगे, पुराने मित्रों से मेल मिलाप बना के रखेंगे तो लाभ होगा। ये Chandra Grahan आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा, शुभ फल प्रदान करेगा। बता दें कि इसमें बैंक बैलेंस बढ़ेगा, बैंक से लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। इसमें अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखने की जरूरत है। अचानक से धन लाभ के नए धन के स्रोत आ सकते हैं। जमीन जायदाद के मामले में आपको इसमें नए फैसले लेने पड़ सकते हैं। आर्थिक स्थिति मजबूत रहने वाली है। राजनीतिक क्षेत्रों से जुड़े लोगों का पराक्रम बढ़ेगा, महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, महत्वपूर्ण लाभ भी देखने को मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दे वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों कई जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, धन खर्चों में कमी आएगी। कन्या राशि के जातकों आपके लिए यह Chandra Grahan बहुत ही शुभ रहेगा। यहाँ पर खर्चों में थोड़ी कमी आएगी और पैसों की जरूरत अगर पड़ती है तो अचानक से कहीं से धन लाभ हो सकता है। बैंक से लोन वगैरह मंजूर हो सकता है। आर्थिक स्थिति को सुधारने में काफ़ी अहम रहेगा। अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी, मधुरता आएगी। कार्यस्थल पर चल रहे विवाद भी खत्म हो जाएंगे। आपके लिए यह Chandra Grahan बहुत ही शुभ रहने वाला है, अच्छा साबित होने वाला है। कमर के ऊपर स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। इसमें आपको अपने स्वास्थ्य संबंधित यानी कोई समस्या होती है तो निश्चित तौर पर सावधानी बरतने की जरूरत है। कुल मिला के कहा जाए तो यह Chandra Grahan कन्या राशि के जातकों आपके लिए बहुत ही शुभदायक रहे, रहेगा और बहुत ही शुभदायक यानी कि आपको प्रभाव भी देखा जा सकेगा। बता दें कि विशेष सफलताएं प्राप्त करेंगे। अगली जो राशि आती है चौथी, वो यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि का आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, पुराने कार्य पूरे होंगे। इसमें अगर किसी से मनमुटाव चल रहे हैं तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसमें जीवन साथी से मजबूत संबंध बने रहेंगे। परिवार के लोगों के प्रति आपका विश्वास यानी कि बढ़ सकता है। परिवार में जिम्मेदारियां बढ़ सकती है और कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, जमीन प्रॉपर्टी की खरीदारी कर सकते हैं। वित्तीय मामलों में काफ़ी ज़्यादा सुधार देखने को मिलेगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ देखने को मिलेगा।
बात करें अगर हम सिंह राशि की, तो सिंह राशि को आपके लिए ये Chandra Grahan इस समय थोड़ी सावधानी बरतें, मनमुटाव परिवार में हो सकता है, परिवार में जिम्मेदारियां बढ़ेंगी और इसमें वित्तीय मामलों में असर देखा जा सकता है। साथ ही साथ धन खर्चों में वृद्धि हो सकती है। इसमें आपको आर्थिक स्थिति में सहायता किसी की मिल सकती है और इसमें बदलाव भी देखा जा सकता है। व्यापार में बदलाव, करियर में बदलाव देखा जा सकता है। खुद की सावधानी को लेकर भी आपको वाणी पर नियंत्रण बनाए रखने की जरूरत है। बात करें यहाँ पर मीन राशि की, तो मीन राशि के जातकों आपके लिए बहुत ही शुभ परिणाम रहने वाला है, बहुत ही बड़ी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। पांचवी राशि मीन राशि है जो आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायक रहने का, यानी कि ये Chandra Grahan बहुत ही प्रभावशाली रहेगा आपके लिए। वरिष्ठ लोगों से और वरिष्ठ अधिकारियों से आपके जो संबंध होंगे बहुत ही मजबूत रहेंगे और इनसे बनाए रखने की जरूरत भी होगी। पूजा पाठ में मन लगेगा, कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक मन लगेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति का लाभ मिलेगा, कार्यों में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। बता दें कि इस समय बिना जॉब और बिना नौकरी, बिना व्यवसाय के भी धन लाभ कमा सकते हैं। बता दें दोस्तों कि अब अगली जो राशि आती है, यानी कि छठवीं जो करोड़पति बनने वाली है, वो है यहाँ पर धनु राशि। धनु राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, व्यापार में वृद्धि और महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करेंगे, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ देखने को मिलेगा। यह Chandra Grahan आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायक रहने वाला है। धन संपत्ति स्तरों में वृद्धि होगी। साल 2022 का यह जो दूसरा Chandra Grahan और साल का अंतिम भी ग्रहण होगा, तो दोस्तों ये बहुत ही शुभ परिणाम लेकर आएगा और आपके किस्मत को, यानी कि जो बंद किस्मत के ताले हैं उसे खोलेगा, भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। बता दें कि धन संपत्ति में लाभ होगा। धनु राशि को इसमें लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। स्वास्थ्य बेहतर होगा, प्रेम जीवन में खुशियां, लव लाइफ अच्छी रहेगी। स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। घर परिवार में कोई महत्वपूर्ण शुभ कार्य हो सकते हैं। दोस्तों वहीं पर अगर बात करें तो ये मेष राशि में लगेगा, तो मेष राशि के जातकों आपको बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। वृषभ राशि के जातकों आपको भी थोड़ी सावधानी बरतनी है। खासकर यहाँ पर देखा जाए तो तुला राशि के जातकों आपको भी थोड़ी सी सावधानी बरतने की जरूरत है। तो दोस्तों यहाँ पर मंगल और देवगुरु बृहस्पति वक्रीगत अवस्था में चल रहे हैं और इस बार के Chandra Grahan में बड़ा राजयोग और धनयोग का निर्माण कर रहे हैं, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। तो दोस्तों ये छह राशियां इस बार के Chandra Grahan में बहुत ही ज़्यादा खुद किस्मत रहने वाली है, बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी अपनी राशि का हाल जानना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय चंद्रदेव।